ये Bhatinda Kila देश के तीन प्राचीनतम किलों में से एक है। यहाँ देखिए गाइस, दिल्ली प्रशासन कर रही rajiya sultan इसी किले के अंदर में बंदी बनाई गई थी। ये देखो गाइस, ये वही तोप है जो बाबर यूज करता था। गुरु गोविंद सिंह जी बाकायदा इस किले में रहे हैं और जिसके वजह से उस समय इस किले का गोविंदगढ़ नाम पड़ गया था। और आज यहाँ पे देखो गाइस, एक कुआं बना हुआ है, कितना गहरा है, ये उसी समय का कुआं है। Hello guys, welcome back to my YouTube channel Manjay Joshi vlog. Guys, मैं अभी पंजाब के भटिंडे किले में आया हूँ। ये ये बहुत ही शानदार और बहुत ही ऐतिहासिक किला है। इसे kilamubarak के भी नाम से जाना जाता है। आप लोग इसकी दीवारें देख सकते हैं, कितना भयानक बना हुआ है। अभी हम लोग इस किले के अंदर जा रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। और तो गाइस, इस किले में दो गुरुद्वारा है और इस तरफ नया वाला है और इधर पुराना गुरुद्वारा है जो पहले से बना हुआ है। तो पहले हम लोग नया में जाते हैं और ऊपर देखते हैं, माथा टेक के आएंगे, फिर जाएंगे दूसरे वाले में। और आप लोग इस वीडियो में बने रहे, हम आप लोग को बहुत ही ऐतिहासिक चीज़ से रूबरू कराने वाले हैं। तुम्हें अंदर नहीं जाना है क्यों? जूते का रखवाली करना होगा तो ठीक है। तो गाइस, गुरुद्वारा में सर पे कुछ बांध के जाया जाता है, तो हमने ये रुमाल बांध लिए हैं जो गुरुद्वारा में ही रखा रहता है। साथ में इसे भी बांध दिए हैं।
तो गाइज हम लोग ऊपर जा रहे हैं और यहाँ पे हमेशा पानी रहता है, पाँव धो के ऊपर जाना पड़ता है। ये ओल्ड गुरुद्वारा है, ये बहुत पहले पुराना बना हुआ था, तो हम लोग अब वहाँ जा रहे हैं। ये ऊपर में बना हुआ सीढ़ी पे चढ़ते हुए जाना पड़ेगा। और यहाँ का नज़ारा आप लोग देख सकते हैं, कितनी बड़ी बड़ी दीवारें हैं। तो गाइज यहाँ भी माथा टेक लिए और वीडियो नहीं बना पाए क्योंकि वीडियो बनाना मना रहता है। ये किले का दीवारें देखिए कैसे जर्जर हो गया है। यहाँ से देखिए गाइज कितना शानदार नज़ारा लग रहा है। ये बठिंडा शहर का नज़ारा है। तीसरी शताब्दी में यहाँ का राजा राव भट्टी थे और उन्हीं के नाम पे ये शहर का नाम बठिंडा पड़ा है। यहाँ से देखो गाइज किला का नज़ारा, वाह। गाइज ये Bhatinda Kila देश के तीन प्राचीनतम किलों में से एक है और कहा गया कि ये पहली शताब्दी में ही बनाया गया था और इसमें जो ईंट यूज हुआ वो कुषाण काल से जुड़ा हुआ है और इसके आसपास के इलाका से जो भी सामान मिला उससे ये पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता से भी कुछ जुड़ा हुआ है।
यहाँ के लोगों से जो मुझे पता चला है मैं उसके अनुसार बता रहे हैं, मुझे तो उतना आइडिया नहीं है। ये देखिए यहाँ से ये वाले नया गुरुद्वारा है जो अभी मैं हम लोग दर्शन करके आए हैं। और इधर से आप लोग पूरा नज़ारा देख सकते हैं। ये और ये है पुराना गुरुद्वारा, यहाँ भी अभी माथा टेक के आए हैं। और यहाँ से आप लोग व्यू देख सकते हैं। आज संडे है तो बहुत सारे लोग माथा टेकने आते हैं। इस किले के बारे में कुछ हिस्ट्री बताता हूँ। दिल्ली के सल्तनत काल में मुल्तान के रास्ते पर Bhatinda एक महत्वपूर्ण शहर था। अक्सर हमलावर इसी रास्ते से कूच करते थे, जो कि यह किला है यह दिल्ली के सुरक्षा के हिसाब से बहुत ही आवश्यक बन गया था। ग्यारहवीं शताब्दी में मोहम्मद गजनी ने जो सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया था, उन्होंने शुरुआती में ही इस किले को जीत लिया था किसी हिंदू शाही राजा से। बारहवीं शताब्दी में यहाँ पृथ्वीराज चौहान भी आए हुए थे। अरे लड़की, तुम लोग क्या कर रही हो यहाँ? हाँ, यहाँ देखिए गाइस, दिल्ली प्रशासन कर रही rajiya sultan इसी किले के अंदर में बंदी बनाई गई थी और वो जगह यही है। और अभी यहाँ पे ताला लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ देख लीजिए, एक यहाँ भी सीढ़ी है और एक इधर भी सीढ़ी है। एक देखो यहाँ छोटा भाई मिला है, इन्होंने बता रहा है कि यहाँ पे लोग नहीं आता है क्योंकि यहाँ सुसाइड वगैरह होता है, इस वजह से यहाँ पे लॉक लगा हुआ है। यहाँ पे देखो गाइस, एक कुआं बना हुआ है। ये कुआं देखिए कितना गहरा है, ये उसी समय का कुआं है, आप लोग देख सकते हैं। सोलहवीं शताब्दी में यहाँ बाबर आया था, बाबर इसी रास्ते से गुजरा था, तो उसका यहाँ पे कुछ तोपें हैं, वो हम आप लोग को दिखाते हैं। ये देखो गाइस, ये बाबर के समय का तोप है जो उस समय युद्ध में चलाया जाता था, वो आज भी ऐसे ही यहाँ पे रखा हुआ है। यहाँ पे चार तोप रखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं।
आगे चल के इस किले में सिख धर्म के प्रथम गुरु गुरु नानक जी आए और इस किले में गुरु तेग बहादुर जी का भी जिक्र है। दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी बाकायदा इस किले में रहे हैं और जिसके वजह से उस समय इस किले का गोविंदगढ़ नाम पड़ गया था। और आज भी इस किले के अंदर गुरुद्वारा मौजूद है। कैसे हो गाइस?
बढ़िया भाई।
ब्लॉगिंग कर रहा हूँ।
सर अपने चैनल का नाम
manjayjoshi. देख सकते हैं कितना शानदार बना हुआ है। तो ठीक है गाइस, बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।